वेल्कम टू चादोई किचन किंग आज हम जो रैस्पी बनाने वाले हैं वो है सुझी का दही बड़ा इसके इंग्रीडियन्ट इस प्रकार हैं सबसे पहले हम लेंगे एक बाउर और उसमें सुझी लेंगे उसके बाद हम अजवाइन, जीरा, मंग्रेल लेंगे और रीफाइन ओयल लेंगे और प्लेटिंग के लिए काला नमग, जीरा पाउडर और लालमिष पाउडर लेंगे और सुखर लेंगे दही लेंगे सबसे पहले हम प्रोसेस को स्टार्ट करने के लिए कड़ाई को गैस पे चड़ाएंगे उसके पाद टू टेबल स्पून हम ऑईल डालेंगे ऑईल को गर्म होनी देंगे उसमें जीरा डालेंगे और जीरा को लाल होने देंगे उसके बाद हम इसमें हल्दी डालेंगे और भूल लेंगे उसके बाद हम पानी डालेंगे दो गलस पानी मैंने एड़ किया है आप अपनी एकॉर्डिंग इसमें एड़ कर लीजिगाँ टेस्ट के एकॉर्डिंग मैंने इसमें नमक डाला है अब हम इसे उबलने देंगे उसके बाद हम इसमें सूजी डालेंगे सूजी को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़े देर इसे फून लेंगे इसके बाद हम इसमें जिवाइन और मंगरेल डालके चला लेंगे थोड़ा सब होने के बाद इसे हब हम एक थाली में निकाल लेंगे और थाली में थोड़े दे ठंड़े होने के लिए छोड़ देंगे जैसा कि आप देख रहे हैं इसे मैं अच्छे से गूत लोंगी और एक अच्छा डो बना लोंगी डू मारा तयार है इसकी छोटे छोटे हम पेड़े तयार कर लेंगे जैसा कि आप देख रहे हैं मैं पेड़े तयार कर रही हूं और हलका सा इसे प्रेस कर देंगे इसी तरह हम सारे पेड़े तेयार कर लेंगे और ओयल को गर्म कर लेंगे और इसमें सारे पेड़े डाल देंगे जैसा कि आप देख रहे हैं मैंने सारे पेड़े इसमें डाल दिये हैं अब इसे हम गोल्डन प्राउन होने तब तल लेंगे जैसा कि आप देख रहे हैं यह गोल्डेन प्राउन हो रहा है अच्छे से इसको तर लेंगे हम और इसे निकाल लेंगे और इसे साइड में रख लेंगे देखिए कि कितना सुंदर दिख रहा है देखने में कलर भी बहुत ही सुंदर है प्लेटिंग के लिए हम काला नमल जीरा पाउडर और लाल मिश्ट लेंगे और हलका से मिठास के लिए हम सुगर लेंगे उसमें टेस्ट के कॉंडिंग सुगर डालेंगे अगर आपको बहुत मीठा पसंद है तो आप जैदा सुगर डाल सकते हैं नहीं तो थोड़ा सा अबकाशकर अगर अच्छे की के बड़े को तोड़के डाल देंगे और दही डालेंगे दही में पुरा डिप होना चाहिए उसके बाद हम इसमें काला नमक डालेंगे अब इसमें हम चीरा पाउडर डालेंगे और इसमें लाल मिच्च पाउडर हम एड़ करेंगे हमारा दई बड़ा बनके तयार हो चुका है और ये खाने में भी बहुत टेस्टी है आप इसे एक बार जरूर ट्राइग करिएगा अगर ये वीडियो आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो आप इसे घर पे जरूर ट्राइग करें और इसे सस्क्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शियर करें और थैंक्स पर वोचिंग बाँ बाँ